स्वागत है दोस्तों आपका Geography With Vasim Ahmad channel में। और आज आपके सामने बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है NTA, UGC NET, PGT, TGT, higher education geography से संबंधित जो प्रश्न पिछले एग्जामों में पूछे जा चुके हैं उनको हम व्याख्या सहित समझेंगे, क्योंकि यहाँ से बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्नों को हम व्याख्या समेत समझ सकते हैं। ये 2008 का प्रश्न है जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग सब कोऑर्डिनेट प्री परीक्षा में पूछे गए हैं। उसका अध्ययनवार व्याख्या सहित उसका हल हम समझेंगे। तो जैसे कि पहला प्रश्न आपके सामने है, ग्लोब के भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना भाग परमाफ्रास्ट से आच्छादित है? तो 5 से 10 प्रतिशत क्षेत्र परमाफ्रास्ट से आच्छादित है। अब इसकी व्याख्या समझ लेते हैं। परमाफ्रास्टस क्या होता है? परमाफ्रास्टस शब्द जो है उस क्षेत्र के लिए प्रयोग किया जाता है जिसका तापमान वर्षों तक हिमांक के नीचे हिमीकृत अवस्था में रहता, मतलब बर्फ जमी हुई अवस्था में रहता। इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम उन्नीस सौ सैंतालीस में मूलर महोदय ने किया था। इस शब्द का प्रयोग परमाफ्रास्ट का। इस समय विश्व के अंदर इंग्लैंड और अंटार्कटिका में एक करोड़ तीस लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर परमाफ्रास्ट का विस्तार है। कनाडा अलास्का में पचास प्रतिशत क्षेत्र है, रूस में सैंतालीस प्रतिशत क्षेत्र और नवीन पर्वत श्रेणियों के स्थायी हिम क्षेत्र पर परमाफ्रास्टा का विस्तार पाया जाता है। जितने भी रॉकी, एंडीज, एटलस और हिमालय पर्वत हैं, इन पर भी परमाफ्रास्टा का विस्तार पाया जाता है। पूरा संपूर्ण ग्लोब पर इक्यावन करोड़ वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल क्षेत्रफल पाया जाता है, जिसका लगभग पाँच से दस प्रतिशत क्षेत्र परमाफ्रास्ट से आच्छादित है। तो ये प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा गया है, आगे भी पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं हम, दूसरा प्रश्न है, टेथिस सागर अस्तित्व में आ गया था कि टेथिस सागर कब अस्तित्व में आया था? इसका आंसर है पोलोजोइक युग के अंत में टेथिस सागर अस्तित्व में आ गया था। अब ये टेथिस सागर से संबंधित एक व्याख्या समझ लेते हैं। टेथिस सागर की उत्पत्ति पेंजिया महाद्वीप के दो भागों में, जो पेंजिया महाद्वीप था जब पृथ्वी बनी थी तो वो दो भागों में टूट गया था। उसका उत्तरी भाग लारेशिया कहलाया, दक्षिणी भाग गोंडवाना लैंड कहलाया। तो जब ये टूटा तो बीच में एक गैप स्थित हो गया, जिससे क्या हुआ, टेथिस सागर की उस उत्पत्ति हो गई। यह घटना जो थी कार्बोनिफेरस युग की है। कार्बोनिफेरस एक युग था, उस समय ये टूटा था। उसी समय जो है यहाँ पर टेथिस सागर बन गया। टेथिस सागर वह स्थान है जहाँ आज हिमालय पर्वत स्थित है। बाद में इस गड्ढे में, इस गहरे गहरे स्थान पर दोनों तरफ से आने वाली लारेशिया से और गोंडवाना से आने वाली नदियों ने अवसाद को जमा दिया और एक भूगर्भिक हलचल हुई और दोनों प्लेटें आपस में टकराई और हिमालय पर्वत ऊपर उठ गया और मोड़दार अवस्था में उठ गया। तो टेथिस सागर के बारे में आपने समझ लिया। उसके उसके बाद देखते हैं हम सागर तल प्रसार की संकल्पना को सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? सागर तल का जो प्रसार की संकल्पना है वो सबसे पहले हैरी हेंस ने की थी। इसकी व्याख्या देख लेते हैं हम। सागर तल प्रसार की संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? हैरी हेंस ने 1960 में किया था।
संवहन धाराओं द्वारा मध्य महा महासागरीय कटक में कटक से मैग्मा ऊपर उठता है। तो ये दोनों किनारों पर फैलता है। इस प्रकार कटकों के सहारे समुद्र तल का प्रसार और ट्रेचों के सहारे विनाश होता। प्रसार जो होता है समुद्र तल के होता है, ट्रेचों के सहारे उसका विनाश होता। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न, वह रेखा जो एक ही समय पर भूचाल मतलब भूकंप या अर्थक्वेक अनुभव करने वाले स्थानों को जोड़ती है, वह क्या कहलाती है? तो वह कहलाती है आपकी होमोसिस्मल रेखा कहलाती है। अब इसकी व्याख्या समझ लेते हैं। एक ही समय में आने वाले भूकंप को, जहां एक ही समय में दो स्थानों पर एक ही समय पर आने वाले वाले भूकंप को जोड़ने वाली रेखा होमोसिस्मल या सह भूकंप रेखा कहलाती है, जबकि समान भूकंपीय तीव्रता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा आइसोसिस्मल या समभूकंप रेखा कहलाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अगला देखते हैं हम। अगला प्रश्न है ज्वार से संबंधित ज्वारीय परिकल्पना के बारे में कथन दिया गया है। तो ज्वारीय परिकल्पना देख लेते हैं। इसके तीनों ऑप्शन सही हैं। यह एक एकात्मिक परिकल्पना है। इसके प्रस्तोता ब्रितानी वैज्ञानिक जेम्स वाट थे। इसके जो प्रवर्तक थे वे जेम्स जेम्स जीन्स थे। यह फिलामेंट को सौरमंडल की उत्पत्ति हेतु उत्तरदायी मानी जाती है। यह फिलामेंट को सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित मानती है। इसकी व्याख्या समझ लेते हैं। जेम्स जीन्स ने 1919 में इस संकल्पना, ज्वारीय संकल्पना जो कि पृथ्वी और सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित है, यह सबसे पहले किसने दी थी? जेम्स जीन्स ने 1919 में दी थी, जबकि उन्नीस सौ उनतीस में जेफरीज द्वारा इसमें संशोधन किया गया। यह एक एकात्मक परिकल्पना नहीं है, यह एक द्वैतारक परिकल्पना है। ये आपको ध्यान रखना, यह एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरा एक और अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर छः, कोबर के भूसन भूसन्नति सिद्धांत में निम्नलिखित युगों पर युग्मों पर विचार कीजिए। कि कोबर ने जो भू संपत भू भूसन्नति जो सिद्धांत दिया था, कोबर ने दिया था, उसने कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जो इसमें हम समझते हैं, जैसे ओरोजेन, किसका ओरोजेन को भूसन्नति कहा इसने, भूसन्नति को ओरोजेन कहा, अग्रस्थल को क्रेटोजेन कहा और उपान श्रेणियों को इनने रेड केटेन कहा। ये तीनों जो है सही हैं, इसका आंसर एक दो तीन तीनों सही हैं। इसकी व्याख्या समझ लेते हैं। जर्मन विद्वान कोबर ने वलित पर्वतों की उत्पत्ति की व्याख्या के लिए भूसन्नति सिद्धांत प्रस्तुत किया था। कोबर ने वलित पर्वतों की उत्पत्ति संबंधी भूसन्नति सिद्धांत प्रस्तुत किया था। जहां पर आज पर्वत हैं, कभी वहां पर भूसन्नतियां होती थी, जैसे जैसे मैंने अभी बताया था आपको, तैतीस सागर भी भूसन्नति थी, जहां हिमालय पर्वत की उत्पत्ति हुई, पहले भूसन्नतियां थी। कोबर ने इन्हें ओरोजेन कहा। जहां पर पहले भू भूसन्नतियां थी, पहले भूसन्नति थी, गहरे स्थान थे, वहां पर्वत हो गए, तो उसे कोबर ने ओरोजेन कहा।
इन भूसन्नतियों के, जो ये भी भूसन्नति गहरे स्थान के, इनके चारों ओर प्राचीन प्राचीन दृढ़ भूखंड थे, जिन्हें क्रोटोजेन या अग्रस्थल कहा। अग्रस्थल का नाम दिया क्रोबन ने। भूसन्नति के भूसन्नतियों के दोनों किनारों पर दो सीमांत पर्वत श्रेणियों का निर्माण होता है। जो दो भूसन्नति थी, भूसन्नतियों के दोनों जो सीमांत श्रेणियां थीं, दो किनारों पर एक कुछ ऊंची ऊंची श्रेणियों का निर्माण होता है भूसन्नतियों के दोनों किनारों पर, इधर भी, इस साइड भी और इस साइड भी। बीच में भूसन्नति होती तो इस साइड में, इस साइड के दोनों साइड के, के स्थान को इसने कहा क्या है, रेड केटेन नाम दिया। अगला प्रश्न, चट्टानों की उत्पत्ति को निर्धारित करने में कौन सा युग्म सर्वाधिक उपयुक्त है? तो इसका आंसर है संरचना एवं संगठन, चौथा आंसर है। अब इसको समझ लेते हैं व्याख्या इसकी। चट्टानों की उत्पत्ति को निर्धारित करने में चट्टानों की संरचना और गठन सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। चट्टानों की रचना से चट्टानों की प्रकृति और विशेषताएं, अनेक भौतिक तथा रासायनिक गुण, परागम्यता, घुलनशील आदि का पता चलता है। चट्टानों के गठन से चट्टानों का रंग, उनका भार, कठोरता आदि निर्धारित होती है। तो यहाँ आपको पता चल गया चट्टानों की उत्पत्ति को निर्धारण करने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है, संरचना मतलब बनावट की और गठन, जो उसका गठन है बना हुआ। अगली व्याख्या देख लेते हैं। भूसं भूसंतुलन के बारे में यह यह किसने कहा कि वृहत स्तंभ कम घनत्व, लघु स्तंभ अधिक घनत्व। ये किसने कहा? प्राट का मानना था कि घनत्व एवं ऊंचाई में विपरीत संबंध होता। जो स्तंभ जितना अधिक ऊंचा होगा उसका घनत्व उतना ही कम होगा। जो भी स्थान प्राट महोदय ने कहा था, जो भी पृथ्वी पर स्थान ज़्यादा अधिक ऊंचा होगा उसका घनत्व इतना कम होगा, और जो स्तंभ जितना नीचा होगा उसका घनत्व उतना ही अधिक होगा। प्राट के अनुसार पहाड़ों की चट्टानों का घनत्व पठारों से कम होता, पठारों का मैदानों से कम होता, मैदानों का घनत्व समुद्र की तली की चट्टानों से कम होता। किंतु प्राट का मानना था कि विभिन्न स्तंभों का भार संतुलन रेखा पर बराबर होगा। इस प्रकार प्राट क्षति क्षतिपूर्ति तल नियम में विश्वास करते थे। प्राट महोदय ने क्या कहा, ये आपने समझा, जो स्थान जितना ऊंचा होगा उसका घनत्व उतना कम होगा, पर्वतों का घनत्व उससे कम होगा, पहाड़ों का उससे ज़्यादा होगा, पठारों का उससे ज़्यादा होगा, मैदानों का उससे ज़्यादा होगा और समुद्र का उससे ज़्यादा होगा। तो जो स्थान जितना अधिक होगा उतना ही उसका घनत्व कम होगा। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो था आपके लिए। आपको पसंद आए तो आप लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में मिलेंगे ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर UGC NET, higher education, TGT, PG geography के लिए। जय हिंद, जय।